Namaskar dosto, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Amanat Knowledge। दोस्तों, आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि रैयत पर्चा का क्या महत्व होता है। ठीक है दोस्तों, तो जमीन के रैयत का जो पर्चा होता है उनका क्या महत्व है उसको जानेंगे। ठीक है, और जाने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, और वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और अभी भी आप लाइक कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि रैयत पर्चा का क्या महत्व है। ठीक है, तो दोस्तों सभी जानते होंगे कि गैर मजरुआ जमीन भी होता है। ठीक है, और भी सरकार के पास बहुत सारे ऐसे ज़मीन होते हैं जो कि ऐसे मुक्त पड़ा हुआ है। ठीक है, खुले में पड़ा हुआ है, उन पर किसी का कोई मतलब कार्यभार नहीं होता है। ऐसे ज़मीन को जो है देखकर बहुत सारे ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो उन पर धावा बोल देते हैं। जैसे में आप देखते होंगे कि कहीं पर जो है अनुसूचित जाति के लोग या फिर अनुसूचित जनजाति के लोग जो है वैसे ज़मीन पर चढ़ जाते हैं रहने के पर्पज से। ठीक है, तो वो रहने लगते हैं। ठीक है, और जब रहने लगते हैं तो उन्हें तो मान लीजिए कि भूमिहीन ही कहा जाता है। ठीक है, कि उनके पास रहने के लिए ज़मीन नहीं है तो वो रहने के पर्पज से जो है उस ज़मीन पर बस जाते हैं। ठीक है, तो होता यह है दोस्तों, इस तरह का जो भी ज़मीन होता है उस ज़मीन को सरकार अपने अंदर पहले वो लेती है, सीलिंग में भेजती है। ठीक है, उसके बाद जो है उसकी बंदोबस्ती वे करते हैं। ठीक है, और जब बंदोबस्ती कर लेते हैं तो बंदोबस्ती करने के बाद जो है वे चिन्हित करते हैं कि कौन-कौन से अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति में भूमिहीन हैं, जिनको रहने के लिए, निवास के लिए स्थान नहीं है, जमीन नहीं है जो वो रह सके। ठीक है, तो वैसे व्यक्ति को वो चिन्हित करते हैं, लिस्ट तैयार करते हैं। ठीक है, और उन्हें जो है बुलाया जाता है। ठीक है, उनको आमंत्रित किया जाता है और उसके बाद जो है उनके नाम से उनके सारे डिटेल्स को लेते हुए उनके नाम से जो है पर्चा काट दिया जाता है। ठीक है, तो पर्चा जो काट दिया जाता है तो उनके नाम से काटा जाता है जो भूमिहीन होते हैं। ठीक है, उनके नाम से पर्चा काट दिया जाता है और उनको कहा गया है क्योंकि उनके नाम से पर्चा है तो वो उस पर्चा के रैयत हैं, ठीक है। तो रैयत पर्चा कहा गया है, ठीक है, उनके नाम से जो पर्चा काट दिया जाता है उनके लिए एक कागजात हो जाता है जमीन का, ठीक है, कि वो प्रूव हो जाता है कि सरकार ने इन्हें जो है रहने बसने के लिए, निवास के लिए जो है जमीन दिया है और यह यह व्यक्ति रह सकते हैं, ठीक है, एक प्रूफ उनको मिल जाता है। इसके साथ ही साथ है जो दोस्तों कि उनका जो है जमाबंदी भी कायम होता है, ठीक है, यानी कि आप उस पर दाखिल खारिज भी करा सकते हैं, ठीक है। तो दाखिल खारिज भी उसका होता है, जमाबंदी कायम भी होता है और फिर लगान रसीद कट के भी उनको मिल जाता है। तो लगान रसीद जो कटता है इसका मतलब होता है कि वो पर्चाधारी हैं, वे पर्चाधारी हैं, रहने के लिए उनको ज़मीन दिया गया है, ठीक है, उनके पास प्रूफ के तौर पर पर्चा दिया गया। लेकिन पर्चा दिया गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वे लगान मतलब नहीं देंगे सरकार को, ठीक है, लगान उनको देना है, ठीक है, इसीलिए जो है उनका लगान रसीद भी काटा जाता है, ठीक है। कुछ जगह तो ऐसे होते हैं कि तत्काल में जो है उन्हें जो उनका जो है दाखिल खारिज होके जमाबंदी तैयार होके उनको लगान रसीद तत्काल में भी मिल जाता है। बहुत सारा बहुत सारा जगह ऐसा भी होता है, ठीक है। और बहुत जगह ऐसे भी होते हैं इस कार्य में जो है पहले तो पर्चा दे दिया जाता है, उसके बाद जो है उनके नाम से जो है दाखिल खारिज भी किया जाता है और फिर जमाबंदी भी कायम किया जाता है और उनका लगान रसीद भी कटकर उनको मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आ, उनकी प्रक्रिया होती है। जो भूमिहीन होते हैं, जो अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लोग होते हैं, वे जो है खासकर जो गैर मजरुआ जमीन है उस टाइप का जो भी जमीन है उस पर वे बस जाते हैं और उसके बाद की जो प्रक्रिया होती है सरकार उसे अपनाती है। सरकार उसे अपनाती है, अपनाने के बाद जो है उनके नाम से पर्चा भी काट दिया जाता है और पर्चा काट देने के बाद जो है उनका जमाबंदी भी कायम होता है, यानी दाखिल खारिज होता है, जमाबंदी कायम होता है और लगान रसीद कट के उनको मिल जाता है, ठीक है। तो ये परिस्थिति जो है देखने को कई जगह आपको भी मिला होगा, ठीक है। और कुछ जगह तो ये परिस्थिति आ जाती है कि जो भूमिहीन अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लोग जो हैं उस गैर मजरुआ जमीन पर जब बस जाते हैं तो बसने के बाद जो है उनमें जो एकता होती है, ठीक है, उस एकता के बल पर जो है वे खुद से खुद से जो है सरकार से मांग करते हैं कि मुझे इस जमीन का जो है रहने के पर्पज से पर्चा काट दिया जाए, ठीक है। तो इस तरह से मांग भी करते हैं, ठीक है। और जाहिर सी बात है सरकार जो है उस चीज़ को देखती है, ठीक है, धरातल पे जाके मुआयना करती है, इंस्पेक्शन करती है, जांच पड़ताल करने के बाद वो देखते हैं कि क्या रियल में ये भूमिहीन है या नहीं है, ठीक है। तो जांच पड़ताल जब कर लेते हैं, ठीक है, तब उसके बाद जो है सरकार उस पर विचार करती है और विचार करने के बाद जो रिजल्ट आता है तो वो बंदोबस्ती का आता है। तो पहले बंदोबस्ती किया जाता है, ठीक है, और बंदोबस्ती करने के बाद ही जो है भूमिहीन जो भी हैं उनका जो है उनके नाम से पर्चा एक एक करके जो है काटा जाता है, ठीक है। तो इस तरह से उसमें मान लीजिए कि उस संघ में अनुसूचित जाति का जो संघ होता है, मतलब एकता में आके जिस जमीन पे वे रहते हैं, तो उनके नाम से एक एक करके जितने व्यक्ति हैं सभी के नाम से जो है पर्चा काट दिया जाता है, ठीक है। और उस पर्चा पर ही जो है उनका मतलब दाखिल खारिज भी होता है, उनका जमाबंदी भी कायम होता है और उनका लगान रसीद कट के उनको मिल जाता है, ठीक है। तो उन्हें भी जो है एक तरह से कागजी रूप से वे ठोस हो जाते हैं और वहाँ पर वो आ, रह सकते हैं, ठीक है। और उन्हें जो है एक अधिकार दे दिया जाता है सरकार के तरफ से कि आपको यहाँ पर रहने का जो है आदेश दिया जाता है, आपको यह अधिकार मिल चुका है। तो इस तरह से जो है रैयत पर्चा का जो है बहुत ही बड़ा महत्व है, ठीक है, क्योंकि वो जो मिलता है वो सरकार के द्वारा मिलता है, ठीक है। बाकी आम आदमी तो ऐसे होते हैं कि मान लीजिए कि किन्हीं से ज़मीन खरीद लिए और उनका जो है केवाला तैयार होता है, फिर दाखिल खारिज होता है, जमाबंदी कायम होता है, लगान रसीद कट के उनको मिलता है, ठीक है। लेकिन इनको तो जो है सरकार ही अधिकार दे देती है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो है बहुत ही महत्व रखता है रैयत के पर्चा का, ठीक है। तो दोस्तों ummid karta hoon कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, थैंक्स।